हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 20 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो इसकी pdf आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष के लिए कितने करोड़ रुपए का दूसरा अनुपूरक बजट पेश किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, आठ हजार चार सौ उन्यासी दशमलव पाँच तीन करोड़ रुपए का। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वाराणसी में अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट टेन मंथ की अगर आपको pdf डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। इस pdf में हमने जनवरी से लेकर के अक्टूबर 2021 तक उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और दोस्तों, इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की नवंबर महीने की pdf डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों pdf डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, pdf डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 28 अनाज गोदामों, साइबर सिक्योरिटी ऑपरेशन सेंटर एवं इंटरनेट बैंकिंग तथा कोऑपरेटिव बैंक की 13 नई शाखाओं का लोकार्पण किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Shri Amit Shah ने। अगला क्वेश्चन है, किस रेसर को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Lewis Hamilton को। अगला क्वेश्चन है, लॉन्च पुस्तक Raj Kapoor the master at work के लेखक कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Rahul Rawail. अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 18 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ढाका के ऐतिहासिक काली मंदिर का उद्घाटन किसने किया? तो इस मंदिर का उद्घाटन किया है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, अड्डा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ने कितने करोड़ रुपए में स्टडी आईक्यू एजुकेशन प्लेटफॉर्म खरीदा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 150 करोड़ रुपए का। अगला क्वेश्चन है, किसने द इंडस एंटरप्रेन्योर से global entrepreneur of the year award जीता? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Kumar Mangalam Birla ने। तो दोस्तों, ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन।
आज का पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिसंबर 2021 में किस जिले में गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, शाहजहांपुर में। प्रधानमंत्री मोदी ने 18 दिसंबर 2021 को शाहजहांपुर में गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी। दोस्तों ये जो गंगा एक्सप्रेसवे है इसकी लंबाई कितनी है तो आपको ध्यान रखना है पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर ये एक्सप्रेसवे लंबा है और ये छह लेन का एक्सप्रेसवे है। और इसमें अगर देखा जाए कि लागत कितनी आएगी तो ध्यान रखना है छत्तीस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए की अधिक की लागत से जो है ये एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा। ये जो एक्सप्रेसवे है ये उत्तर प्रदेश के मेरठपुर के बिजौली गांव के पास से शुरू होगा और ये होकर के कहां तक जाएगा तो ध्यान रखना है प्रयागराज की जोधापुर दांडू गांव तक ये जाएगा। तो यहाँ पर आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि मेरठ से शुरू होगा और कहां तक जाएगा तो प्रयागराज तक ये एक्सप्रेसवे जाएगा। यह राज्य के पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्रों को जोड़ने वाला उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे बन जाएगा। तो ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना है कि ये उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा जब ये बनकर के तैयार हो जाएगा। एक्सप्रेसवे पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा होगा और ये राज्य के बारह जिलों से होकर के गुजरेगा। तो यहाँ से आपको काफी पॉइंट अच्छे से ध्यान रखने हैं कि ये जो एक्सप्रेसवे है इसकी आधारशिला किसने रखी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। कहां पर तो शाहजहांपुर में इसकी आधारशिला रखी गई है। कब रखी गई है तो 18 दिसंबर 2021 को। ये जो एक्सप्रेसवे है इसकी लंबाई कितनी है तो पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर ये एक्सप्रेसवे लंबा होगा और ये छह लेन का एक्सप्रेसवे होगा। ये कहां से कहां तक जाएगा तो ध्यान रखना है मेरठ से लेकर के ये प्रयागराज तक जाएगा। और अगर पूछा जाए कि मेरठ के किस गांव से तो ध्यान रखना है बिजौली गांव से ये शुरू होगा और प्रयागराज के जोधापुर दांडू गांव तक ये जाएगा। अब दोस्तों ये उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अब दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के बारह जिलों से होकर के गुजरेगा तो वो बारह जिले कौन कौन से हैं तो यहाँ पर हम मैप में देखेंगे। तो यहाँ पर आप मैप में देखेंगे ये एक्सप्रेसवे मेरठ से शुरू होगा, यहाँ से शुरू होकर के ये हापुड़, हापुड़ से फिर ये अमरोहा और इसके बाद बुलंदशहर, फिर यहाँ से होकर के संभल, फिर इसके बाद ये बदायूं और यहाँ से होते हुए शाहजहांपुर और इसके बाद ये हरदोई में जाएगा और इसके बाद ये उन्नाव, उन्नाव से होते हुए ये रायबरेली और रायबरेली से जाकर के ये प्रतापगढ़ और इसके बाद ये कहाँ पे जाएगा तो ये प्रयागराज में जाएगा। तो ये वो जिले हैं जिनसे होकर के ये एक्सप्रेसवे गुजरेगा, तो ये जिले भी आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। अब दोस्तों इस एक्सप्रेसवे से संबंधित एक बात और आपको ध्यान रखनी है कि शाहजहांपुर में एक्सप्रेसवे पर वायुसेना के विमानों के आपातकालीन टेक ऑफ और लैंडिंग में सहायता के लिए एक हवाई पट्टी भी बनाई जाएगी, जिसकी लंबाई कितनी होगी तो तीन दशमलव पाँच, तीन दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी हवाई पट्टी बनाई जाएगी। तो ये सारे फैक्ट्स आपको इस एक्सप्रेसवे से संबंधित अच्छे से ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी आधारभूत साक्षरता सूचकांक 2021 में बच्चों की साक्षरता दर की सूची में उत्तर प्रदेश राज्य की रैंक क्या रही? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, आठवीं रैंक। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ईएसी ईएसी पीएम के अध्यक्ष विवेक देवरॉय द्वारा आधारभूत साक्षरता सूचकांक 16 दिसंबर 2021 को जारी किया गया। यहाँ पर जो वर्ड है ईएसी, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो ध्यान रखना है इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल, ईएसी का फुल फॉर्म होता है। देश में 10 साल से कम उम्र के बच्चों में साक्षरता दर यानी लिटरेसी रेट की सूची में बड़े राज्यों की श्रेणी में जो पश्चिम बंगाल ये सबसे ऊपर है और इस सूची में कमजोर प्रदर्शन करके जो बिहार है ये सबसे नीचे रहा। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि अगर 10 साल से कम उम्र के बच्चों में साक्षरता दर की सूची देखी जाए तो इसमें जो पश्चिम बंगाल है वो बड़े राज्यों की श्रेणी में सबसे ऊपर है यानी पहले स्थान पर है, और जो सबसे नीचे है वो कौन सा राज्य है? तो बिहार इसमें सबसे नीचे स्थान पर है। यह जानकारी इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस के आधारभूत साक्षरता और गणना पर सूचकांक पर किए अध्ययन में सामने आई है। उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश ने इस इंडेक्स में 38 स्कोर किया है और इसके साथ ही ये आठवीं रैंक पर रहा है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद है इसके अध्यक्ष विवेक देवरॉय द्वारा जो आधारभूत साक्षरता सूचकांक जारी किया गया है तो उसमें 10 साल से कम उम्र के बच्चों में साक्षरता दर की सूची में बड़े राज्यों की श्रेणी में जो पश्चिम बंगाल है वो पहले स्थान पर है। इस सूची में अंतिम स्थान पर बिहार है और अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश इस सूची में आठवें स्थान पर रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश की किस एथलीट का चयन वर्ल्ड मैराथन चैंपियनशिप के लिए हुआ है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Asha Singh का। अल्ट्रा रनर के नाम से चर्चित वेटरन एथलीट आशा सिंह का चयन लंदन में अगले साल होने वाली वर्ल्ड मैराथन चैंपियनशिप के लिए हुआ है। चैंपियनशिप के महिला वर्ग में भाग लेने वाली आशा एकमात्र भारतीय हैं। आशा का चयन इस साल नवंबर में लखनऊ में हुई मैराथन में निकाले समय तीन घंटे इकतालीस मिनट उनतालीस सेकंड के आधार पर हुआ, जो विश्व में पचपन से अधिक आयु वर्ग में शीर्ष पांच महिलाओं में निकाले गए समय में शुमार है। उन्हें लंदन में दो अक्टूबर को होने वाली वर्ल्ड मैराथन चैंपियनशिप में भाग लेने के संबंध में आयोजकों से पत्र प्राप्त हुआ है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो उत्तर प्रदेश की एथलीट हैं आशा सिंह, इनका चयन जो है लंदन में जो अगले साल होने वाली है वर्ल्ड मैराथन चैंपियनशिप, उसके लिए इनका चयन हुआ है। और दोस्तों ये इस चैंपियनशिप के लिए चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला है, तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है, इनका नाम आपको अच्छे से ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, किसने एक कैलेंडर वर्ष में 1600 टेस्ट रन बनाने वाले चौथे खिलाड़ी बनकर इतिहास रच दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Joe Root ने। इंग्लैंड के जो रूट ने एक कैलेंडर वर्ष में 1600 टेस्ट रन बनाने वाले चौथे खिलाड़ी बनकर इतिहास रच दिया। उन्होंने दिसंबर 2021 में एडिलेड ओवल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे एसेज टेस्ट के तीसरे दिन यह उपलब्धि हासिल की। एक कैलेंडर वर्ष में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ियों में कौन से हैं तो ध्यान रखना है मोहम्मद यूसुफ, इन्होंने 2006 में 1788 रन बनाए। दूसरे नंबर पर हैं विव रिचर्ड्स, जिन्होंने 1976 में 1710 रन बनाए और तीसरे नंबर पर हैं ग्रीम स्मिथ, जिन्होंने 2008 में 1656 रन बनाए और अभी ये चौथे खिलाड़ी बन गए हैं जो रूट, जो कि इंग्लैंड के हैं, जिन्होंने एक कैलेंडर वर्ष में 1600 टेस्ट रन बना लिए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग का औपचारिक उद्घाटन किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने। खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में पहली बार राष्ट्रीय स्तर की खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग का औपचारिक उद्घाटन किया। खेलो इंडिया महिला लीग की विजेता को 30 लाख का नगद पुरस्कार मिलेगा। पहले चरण में लीग में कुल 14 टीमें हिस्सा लेंगी और 15 दिसंबर से 21 दिसंबर तक 42 मैच खेले जाएंगे। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि नई दिल्ली में जो मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम है, यहाँ पर पहली बार राष्ट्रीय स्तर की खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग का औपचारिक उद्घाटन किया गया। तो किसने उद्घाटन किया है? तो खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर के द्वारा उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के माओवादी प्रभावित जिलों में सहाय योजना लॉन्च की? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, झारखंड में। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के माओवादी प्रभावित जिलों में युवा खेल प्रतिभाओं को पोषित करने के उद्देश्य से युवाओं की आकांक्षा यानी सहाय, इसका फुल फॉर्म भी है, आपको ध्यान रखना है, sports action toward harnessing aspiration of youth, सहाय का फुल फॉर्म भी ध्यान रखना है। ये जो योजना है वो शुरू की गई। यह योजना वामपंथी उग्रवाद पर अंकुश लगाने के लिए शुरू की गई है, जिसने राज्य के 24 में से 19 जिलों को प्रभावित किया है। योजना के तहत गांव से लेकर वार्ड स्तर तक 14 से 19 आयु वर्ग के लड़के और लड़कियों का पंजीकरण किया जाएगा और उन्हें बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, हॉकी और एथलेटिक्स में अपने कौशल का प्रदर्शन करने का अवसर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अगर पूछा जाता है कि सहाय योजना ये किस राज्य से संबंधित है, तो ये झारखंड से संबंधित है और झारखंड के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने इस योजना को शुरू किया है।
अब दोस्तों यहाँ पर झारखंड की बात है तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल है रांची, झारखंड के चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन और झारखंड के गवर्नर है रमेश बैस। और झारखंड में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो ध्यान रखना है चौदह यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या है और छह यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या है। अगला क्वेश्चन है, निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बना? तो ये बन गया है माल्टा, यानी ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट होगा। यूरोपीय संघ का माल्टा देश निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला देश बना। इस नए कानून के तहत 18 साल से अधिक उम्र के लोगों को 7 ग्राम तक भांग रखने और घर के पास चार पौधों पर खेती करने की अनुमति दी गई है। वहीं दूसरी ओर सार्वजनिक रूप से भांग का सेवन अवैध रूप से करने पर 235 यूरो के जुर्माने के साथ दंड देने के प्रस्ताव को भी पारित किया गया है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि कौन सा देश भांग को निजी इस्तेमाल के लिए मंजूरी देने वाला पहला देश बन गया। तो ये कौन सा बना है? तो माल्टा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि 18 साल से अधिक उम्र के लोगों को इसके इस्तेमाल की मंजूरी दी गई है और वो भी कितनी, तो ध्यान रखना है सात ग्राम तक। और इसके अलावा घर के पास जो है चार पौधों पर खेती करने की अनुमति दी गई है, तो यहाँ पर ये संख्या ध्यान रखनी है चार पौधों पर। और वहीं अगर भांग का सेवन या उपयोग अवैध रूप से किया जाएगा तो उसके लिए जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों माल्टा देश की अगर बात की जाए तो माल्टा की कैपिटल क्या है? तो वैलेटा माल्टा की कैपिटल है। माल्टा की करेंसी क्या है? तो यूरो माल्टा की करेंसी है। और माल्टा के राष्ट्रपति कौन है? तो जॉर्ज वेला माल्टा के राष्ट्रपति हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित rewinding of first 25 years of ministry of electronics and information technology नामक पुस्तक का विमोचन किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, S S Oberoi. Electronics और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के पूर्व सलाहकार एस एस ओबरॉय द्वारा लिखित rewinding of first 25 years of ministry of electronics and information technology नामक पुस्तक का विमोचन M E I T Y यानी इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सचिव अजय प्रकाश साहनी ने किया। पुस्तक में जीवन के अनुभव M E I T Y यानी इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत सलाहकार के रूप में काम करने की चुनौतियां शामिल हैं। वह सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट एजेंसी के पहले प्रमुख और सूचना प्रौद्योगिकी के पहले सलाहकार थे। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अगर पूछा जाता है कि जो पुस्तक है rewinding of first 25 years of ministry of electronics and information technology, इसके लेखक कौन है? तो ध्यान रखना है इसके लेखक कौन है? S S Oberoi. और ये जो एस एस ओबरॉय हैं ये इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की पूर्व सलाहकार हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस 2021 कब मनाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 18 दिसंबर को। भारत में जातीय अल्पसंख्यकों के लिए स्वतंत्रता के अधिकार को समान अवसरों को बनाए रखने और जागरूकता पैदा करने के लिए हर साल 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाया जाता है। अल्पसंख्यक अधिकार दिवस 2021 का उद्देश्य समाज के सभी अल्पसंख्यक वर्गों का उत्थान करना और उन्हें अपनी राय देने के लिए समर्थन देना है। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र द्वारा 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के रूप में इसे घोषित किया गया था, जिसे उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम के तहत केंद्र सरकार द्वारा मनाने की अनुमति प्रदान की गई थी। तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि हर साल 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या होता है? तो समाज के सभी अल्पसंख्यक वर्गों का उत्थान करना और उन्हें अपनी राय देने के लिए समर्थन देना इसका उद्देश्य होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत मध्य एशिया वार्ता 2021 की तीसरी बैठक दिसंबर 2021 में किस स्थान पर हो रही है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली में। भारत मध्य एशिया वार्ता की तीसरी बैठक 18 से 20 दिसंबर तक नई दिल्ली में हो रही है। यह भारत और मध्य एशियाई देशों जैसे कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच एक मंत्री स्तरीय संवाद है। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर 18 से 20 दिसंबर तक नई दिल्ली में बैठक की मेजबानी करेंगे। बैठक में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के विदेश मंत्री भाग लेंगे। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारत मध्य एशिया वार्ता की तीसरी बैठक का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो 18 से 20 दिसंबर तक नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया है और इसकी जो मेजबानी है वो किसने की है? तो विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने इसकी मेजबानी की है। तो दोस्तों ये थे 20 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, किस राज्य के मिथिला मखाना को जीआई टैग दिया गया? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, बिहार, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन। टाइम्स मैगजीन ने वर्ष 2021 एथलीट ऑफ the year किसे चुना? ऑप्शन नंबर ए है फिरोज सिन्हा, बी है सिमोन विलेस, सी है शैमरोन सेल और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.